नमस्कार, स्वागत है आपका इंडिया न्यूज पर और मैं हूं आपके साथ स्वाति सिंह। राजधानी भोपाल में स्थित प्रशासनिक अकादमी में Madhya Pradesh मंडी बोर्ड की स्थापना के 50 साल पूरे होने पर स्वर्ण जयंती महोत्सव कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस कार्यक्रम में शामिल होने के लिए प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान भी पहुंचे, जहां उन्होंने मंडियों में तैनात चतुर्थ श्रेणी के कर्मचारियों के लिए बड़ी घोषणाएं कर डाली। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान चुनाव से पहले ना जाने कितनी घोषणाएं कर चुके हैं, हर वर्ग को साध चुके हैं, सबको खुश रखने की लगातार शिवराज सरकार की कोशिश जारी है। इधर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान कहते हुए नजर आए, जो सब्जियां नीलाम होती हैं उनमें हमने तय किया है कि दो परसेंट से ज्यादा कमीशन नहीं लिया जाएगा। जी हां, लेकिन कई जगह वह कमीशन ज्यादा लगता है। ऐसे कुछ मुद्दे हैं जिस पर ध्यान देने की जरूरत है। CM shivraj ने कहा कि हमारी कृषि विपणन बोर्ड के जो चतुर्थ श्रेणी के कर्मचारी हैं उनका आमेलन भी करा जाएगा, जो रह गए हैं उनको भी जोड़ने के लिए कदम उठाए जाएंगे। CM shivraj ने घोषणा करते हुए कह दिया कि प्रदेश की मंडियों में काम कर रहे करीब बाईस सौ चतुर्थ श्रेणी कर्मचारियों को जल्द ही मंडी बोर्ड में शामिल भी किया जाएगा। यदि किसी कारणवश मंडी बंद होती है तो भी कर्मचारियों की नौकरी पर संकट नहीं आएगा। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कार्यक्रम में कहा कि हम सब किसान हैं, हम सब सिर्फ कहने के लिए किसान नहीं हैं। मैंने भी खेतों में आ, जिस तरीके से काम किया है, हम सब मूल रूप से किसान हैं, हम आज भी खेती करते हैं। कृषि उपज मंडी की व्यवस्था के कारण हम किसानों को उचित मूल्य दिलाने में सफल हुए। कार्यक्रम में CM shivraj सिंह चौहान जिस तरीके से बोलते हुए नजर आए कि हम सब किसान हैं और हम सब सिर्फ कहने के लिए किसान नहीं हैं, ऐसे में जनता काफी भावुक और शिवराज सिंह चौहान से काफी कनेक्ट कर पा रही थी। उन्होंने बोला, मैंने भी खेतों में बक्सर चलाया है, हम सब मूल रूप से किसान हैं, हम आज भी खेती करते हैं। जिस तरीके से बार बार शिवराज सिंह चौहान जनता से बेसिक जमीनी तौर पर कनेक्ट होने की कोशिश कर रहे हैं, इसीलिए शिवराज सिंह चौहान को राजनीति में जिस तरीके से जगह दी गई है और उनको ऐसे ही मामा नहीं कहा जाता है। आपको बता दें कि शिवराज सिंह चौहान एक के बाद एक नई घोषणा कर रहे हैं। शिवराज सिंह चौहान कहते हुए नजर आते हैं, हम सब जानते हैं कि आप सब मेहनत आकाश किसानों के प्रयासों से मंडी समितियों ने जिन्हों से की आवक में और मंडियों की आय में सबसे ज्यादा आय दर्ज की है। कृषि उपज मंडी की सही व्यवस्था के कारण किसानों को उनकी फसल का उचित मूल्य मिल पा रहा है। ये सब आप सबके निरंतर प्रयासों का ही परिणाम है। मंडी समितियों ने जिनसों की आवक और मंडी की आय में अब तक की सर्वाधिक वृद्धि हासिल की है। मैं प्रदेश के सभी किसानों और मंडी बोर्ड की पूरी टीम को बधाई देना चाहता हूं और प्रदेश के किसानों को हर तरह की सुविधा भी देना चाहता हूं। ऐसी तमाम बातें शिवराज सिंह चौहान करते नजर आए। किसान अब एमपी फॉर्म ऐप के माध्यम से अपनी कृषि उपज को अपने घर, खेत अथवा गोदाम कहीं से भी आसानी से बेच सकेंगे। इलेक्ट्रॉनिक तोल कांटे से लेकर बोली लगाने के लिए सरकारी कर्मचारी तक की व्यवस्था को पारदर्शी बनाया गया है। किसानों को अपने खेत खलियानों से ही फसल बेचने की सुविधा दी गई है। साफ तौर पर किसानों के लिए अब ये जो बड़ी घोषणा शिवराज सिंह चौहान ने कर दी है और जिसके बाद किसानों को भी चुनाव से पहले साध लिया है और जैसे एक के बाद एक हर वर्ग को साध रहे हैं शिवराज सिंह चौहान और किसान रहे थे छूट, लेकिन जैसे अब इस वक्त शिवराज सिंह चौहान नजर आ रहे हैं किसानों को साफ तौर पर इतना बड़ा तोहफा देते हुए। लेकिन आपको बता दें कि कांग्रेस भी लगातार अब किसानों को साधने की कोशिश कर रही है, प्रयास में लगी हुई है। कर्ज माफी हो, लोन माफी के लिए बार बार जोर दिए जा रहे हैं। बिजली के तौर पर भी साफ तौर पर कांग्रेस ने किसानों के लिए घोषणा की थी। तो दोनों की लगातार घोषणाएं जारी हैं। ऐसे में किसानों का भरोसा किस पर आता है, चुनाव पर इसका क्या असर पड़ता है, तमाम अपडेट के लिए आप हमारे साथ बने रहें और देखते रहें India News. धन्यवाद।